No one can replace you, no one can remove you except your appointing authority. ONGC की जो सीटीसी है वो 22 लाख का है। होम पोस्टिंग लेना बहुत मुश्किल होता है, government sector में बहुत मुश्किल होता है होम पोस्टिंग लेना। कि वुमेन के लिए स्पेसिफिक रिजर्वेशन नहीं है।
वर्क लाइफ बैलेंस की अगर बात करें तो government sector में ज़्यादा वर्क लाइफ बैलेंस है या कॉर्पोरेट्स में? कहा जाता है कि सरकारी नौकरी का टैग किसी भी नौजवान व्यक्ति को संपूर्ण बना देता है और इसका प्रत्यक्ष प्रमाण यह है कि लोग डॉक्टर, इंजीनियर, लॉयर जैसे प्रोफेशंस को छोड़ करके government jobs और सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं। लेकिन तमाम आकर्षण के बाद भी चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बहुत ही कम संख्या में government jobs या फिर public sector अंडरटेकिंग्स में काम करते दिखेंगे। आज के इस पॉडकास्ट में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि इंडियन Charteredaccountant कहीं किसी चीज़ को मिस तो नहीं कर रहे हैं, चाहे वो पैसा हो, प्रमोशन हो या स्टेबिलिटी हो। और सिक्के के दूसरे पहलू पर भी चर्चा करेंगे कि किस Charteredaccountant को government job के बजाय कॉर्पोरेट या फिर प्रैक्टिस प्रेफर करना चाहिए। आज के हमारे guest हैं Abhinav Rathore, who is a qualified chartered accountant and currently working in DDA as assistant account officer. इन्होंने इस एग्जाम के अलावा और भी दूसरे मल्टीपल एग्जाम्स क्लियर किए हैं, so I believe he is the correct person to answer our queries. इस पूरे वीडियो को वॉच करने से पहले I request कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके हर एक सब्सक्रिप्शन से हमें मोटिवेशन मिलेगा और हम बेहतर फाइनेंशियल कंटेंट प्रिपेयर कर पाएंगे। अभिनव, पहला सवाल आपसे ये कि CA एग्जाम क्लियर करना ज़्यादा टफ है या फिर गवर्नमेंट एग्जाम्स को क्रैक करना ज़्यादा मुश्किल काम है?
देखिए, दोनों एग्ज़ाम की अपनी अलग स्ट्रेटजी है और अलग प्लान है। ये कोई नहीं देख कह सकता कि आपने अगर CA फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लिया तो आप गवर्नमेंट एग्ज़ाम भी फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल लोगे। और कोई ना कोई CA ऐसे होता है जो कई सारे मल्टीपल अटेम्प्ट निकालते हैं, but they crack government exam with proper strategy and proper alignment. तो दोनों की अपनी अलग स्ट्रेटजी है, अलग प्लान है और अलग कोर्स ऑफ एक्शन है। क्योंकि CA में क्या है ना, CA आपके केवल CA finance related subjects हैं, बट गवर्नमेंट एग्जाम में ऐसा नहीं है। Out of hundred questions you will be asked seventy five, around seventy five percent आपका करिकुलम बेस्ड है एंड 25% क्वेश्चन जो होंगे वो आपके जनरल नॉलेज, रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पे बेस्ड है। और I think most of the C S जो क्वालिफाइड है they suffer from these 25 questions, तो उनके लिए ये बहुत चैलेंजिंग टास्क है। तो मेरे हिसाब से आपको गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना प्रॉपर मेंटरशिप और प्रॉपर गाइडेंस के साथ ही आपको स्टार्ट करना चाहिए। Otherwise you will be feel, you will feel demotivated. अगर आप एक दो एग्जाम दोगे और नहीं क्रैक कर पाए तो आप ऐसा सोचोगे यार मैं CA हूँ और मैंने, मैं इतना सा एग्जाम नहीं निकाल पाया, इतने से बेसिक मैथ के क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाया, तो ये चीज़ आपके लिए थोड़ा सा डिस्करेजिंग हो जाएगा। तो I think आपको CA बनने के बाद एक प्रॉपर चैनल और प्रॉपर माध्यम से आपको गाइडेंस लेनी चाहिए।
तो CA पास करने के बाद आपको पहली इंसाइट तो ये होनी चाहिए कि CA पास होना इज नॉट इनफ, उसके लिए एक अलग से थोड़ा सा डिसिप्लिन और डेडिकेटेड स्टडी करने के बाद ही आप किसी
देखिए, असली चैलेंज तो स्टार्ट तब होता है ना जब आप CA बन जाते हो। जब तक आप CA नहीं बनते आप एक स्टूडेंट हो, और जिस दिन आपका रिजल्ट आता है उस दिन आपके आगे आप you will be no called a student, आपको एस्पिरेंट नहीं हो, आपको स्टूडेंट नहीं, आप एक क्वालिफाइड Charteredaccountant हो, आप अपने आप में एक ऑर्गेनाइजेशन हो, चलती हुई ऑर्गेनाइजेशन हो और अपने आप में एक हस्ती हो।
तो आपको जो भी आप बोलते हो तो बड़े ही सोच समझ के आपको बोलना है। आपका वॉकिंग स्टाइल, आपका हर एक स्टाइल आपको उसमें रिफ्लेक्ट करेगा आपकी पर्सनैलिटीज़ में। तो इसलिए मेरा ये मानना है कि आपको तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए आगे मल्टीपल गवर्नमेंट।
इस, इसी से जुड़ा एक दूसरा सवाल कि आपके पास कोई एस्टिमेट या कोई असेसमेंट है जिसमें आप ये बता सकें कि क्वालिफाइड Charteredaccountant में से इतने सर्टेन परसेंट लोग पीएसयू ज्वाइन करते हैं, इतने लोग कॉर्पोरेट्स में चले जाते हैं या प्रैक्टिस में चले जाते हैं, कोई ऐसा डेटा है?
हाँ। देखिए ऐसा, हाँ, ऐसा कोई रफ डेटा तो नहीं है, बट uh, मैं अपने पर्सनल बेसिस पे बोल सकता हूँ। अगर मेरे दस फ्रेंड्स हैं तो उसमें से तीन चार पांच प्रैक्टिस कर रहे हैं और तीन चार जो है प्राइवेट जॉब कर रहे हैं। उसमें आउट ऑफ टेन पीपल दो ही, एक दो ही लोग जो है गवर्नमेंट एग्जाम के लिए एस्पायर करते हैं। They aspire but they are not into government service. वो एस्पायर करते हैं, सोचते हैं, फिर वो कहीं ना कहीं अपना इवेल्युएट करते हैं और प्लान ड्रॉप आउट कर देते हैं, क्योंकि सोचना अलग चीज़ है, इम्प्लीमेंट करना उसको अलग चीज़ है।
एग्जैक्टली।
इम्प्लीमेंट बहुत कम लोग कर पाते हैं इस चीज़ को।
और मुझे लगता है थोड़ा कंफर्ट भी आ जाता है कि लोग ये अगर एक बार CA बन गए तो उन्हें लगता है अब और पढ़ाई नहीं करना।
नहीं, देखिए CA बनने के बाद उनका ये होता है कि उनको जॉब चाहिए होता है, तुरंत पैसा चाहिए होता है, तो वो कहीं ना कहीं प्राइवेट सेक्टर में इंडल्ज हो जाते हैं और उनको अच्छा पैकेज मिलता है, उनको अराउंड वन लाख के रफ आइडिया वन लाख के मिल रही है सैलरी, तो वो सोचते हैं यार वन लाख छोड़ के मैं इतनी कम सैलरी में, थोड़ा सा कम सैलरी में क्यों जाऊंगा। बट क्योंकि उनको इस बात का वही नहीं है कि गवर्नमेंट सर्विस में क्या आपके बेनिफिट्स हैं, क्या आपका रिस्पेक्ट है, वो चीज़ उनको आइडिया नहीं है। उनको कहीं ना कहीं एग्ज़ाम निकालने का तरीका नहीं पता, तो उनको ये सोचते हैं कौन अप्लाई करेगा, इतना मल्टीपल स्टेजेस हैं, तो इसी वजह से वो प्लान ड्रॉप आउट कर देते हैं।
एक न्यूली क्वालिफाइड Charteredaccountant के लिए पीएसयूज या government jobs में क्या स्टार्टिंग सैलरी पैकेज होता है? क्योंकि मैं कॉर्पोरेट्स में देखता हूँ it starts from around 7.5 lakhs के आसपास में पैकेज होता है, तो इसी के समानांतर इसी के आसपास का कुछ पैकेज पीएसयूज में भी है?
हम्म। देखिए पीएसयू में पैकेज जैसा सिस्टम तो हम नहीं वर्ड यूज़ करते हैं, और गवर्नमेंट सर्विसेज में क्या होता है, अगर आप CA हो तो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में लेवल होते हैं, class one officers, class two officer, class three, class four, four classes officer, four classes workers होते हैं। क्लास वन को ऑफिसर ग्रेड बोला जाता है, क्लास टू को भी बोल सकते हैं, क्लास थ्री को ऑफिसर नहीं बोल सकते, वो क्लर्क हो गए, असिस्टेंट हो गए, they are no called officers. तो आपकी जो एंट्री लेवल होती है वो क्लास वन से होती है। क्लास वन ऑफिसर आप जैसे मैनेजमेंट पीएसयू में मैनेजमेंट ट्रेनी हो गया या आप ऑफिसर हो गए, जैसे अकाउंट्स ऑफिसर हो गए, तो उन लोग को अकाउंट्स ऑफिसर या मैनेजमेंट ट्रेनी बोला जाता है। क्लास वन की जो बेसिक पे होती है, हर कोई पीएसयू फिफ्टी थाउजेंड बेसिक पे होती है। उसमें आपका थर्टी परसेंट जो है आपका एच आर इंक्लूड हो जाता है और फिफ्टी परसेंट आपका डी ए इंक्लूड हो जाता है। तो ये लगभग ग्रॉस सैलरी आपकी एक लाख के आसपास बन जाती है। उससे ज़्यादा भी बन सकती है, वो P S U to P S U differ करता है। और उसमें आपको कुछ डिडक्शन होते हैं जैसे टी डी एस, एन पी एस का पेंशन का डिडक्शन होता है और कुछ और भी डिडक्शन हो सकता है अगर आपने कुछ सर्विसेज ली है, जैसे कि आपने मेडिक्लेम लिया हो या आपने इंश्योरेंस लिया हो या गवर्नमेंट ने कुछ आपके घर लिया हो, तो उसका लाइसेंस फी डिडक्ट होती है। डिडक्शन होने के बाद वो आपका रफली सैलरी बन जाती है एट्टी टू नाइन्टी थाउजेंड के हिसाब से। पर अगर हम ये अब मोस्ट पी एस यूज़ क्या कर रही है, कॉर्पोरेट लेवल जैसा काम कर रही है, तो उसमें वो अपने जो एडवर्टीजमेंट होते हैं उसमें आपको कभी एग्जैक्ट सैलरी नहीं डिस्क्लोज करेगी, वो ग्रॉस बेनिफिट आपको डिस्क्लोज करेगी और वो लिखती है the cost to company to you. जैसे ongc की जो सीटीसी है वो 22 लाख का है,
ओके, एक फ्रेशर charteredaccountant को 22 लाख की सैलरी ongc में।
फ्रेश हाँ 22 लाख का पैकेज मिलता है आपका। उसकी जो पोस्ट है वो फाइनेंस एंड अकाउंट्स ऑफिसर है। तो जितने बड़े पीएसयू में आप जाएंगे उतनी बड़ी आपको पोस्ट मिलेगी। पोस्ट का नाम डेजिग्नेशन चेंज हो जाता है, उसमें फाइनेंस अकाउंट्स ऑफिसर है और कहीं मैनेजमेंट ट्रेनिंग होता है तो उसमें आपको असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस हो जाता है। हम रफ जो पोस्ट होती है वो कि असिस्टेंट मैनेजर से स्टार्टिंग होती है, उसके बाद आप डिप्टी मैनेजर बन सकते हो, फिर आप जो जनरल डिप्टी जनरल मैनेजर बन सकते हो, वो डिफर टू डिफर करता है पीएसयू टू पीएसयू।
ओके, ओके।
जी
पीएसयू या government sector के जो कंपनीज हैं उनको लेकर के एक धारणा है कि हर दो चार साल बाद में पोस्टिंग्स आती है, तो क्या इस तरीके का भी सेटअप है?
हाँ।
जैसे आप अगर अपनी बात करें तो क्या हर तीन साल बाद ये ट्रांसफर्स या पोस्टिंग्स आती रहती हैं?
हाँ, नहीं कि आप ट्रांसफर पोस्टिंग आफ्टर कंपनी है।
या
देखिए government में अगर आप किसी पीएसयू में जा रहे हो तो वो पूरे पैन इंडिया काम करती है और government का ये government का मानना ये है कि अगर आप किसी पर्टिकुलर रीजन को बिलोंग करते हो तो आपको उस रीजन में ना रखा जाए।
इसका कुछ खास कारण?
इसका कुछ खास कारण ये है कि आपको डाइवर्सिटी आपको देखने को मिले। अगर आप जैसे वो इंटरव्यू के दौरान आपसे पूछते हैं कि आपको, आप जैसे अब लखनऊ से हो तो आपको पोस्टिंग हम गुजरात दे सकते हैं, और कहने के ऐसे ही होता है पीएसयू में पोस्टिंग
उनकी पहली पसंद यही होती है कि आपको अपने स्टेशन से हटा करके
हटा के जितना दूर रखा जाए उतना आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी और कहना कि जो आप जो है काम से अपना इन्फ्लुएंस ना कर पाएँ तो वो चीज़ होता है।
getting getting
होम पोस्टिंग लेना बहुत मुश्किल होता है, government sector में बहुत मुश्किल होता है होम पोस्टिंग लेना।
got it got it got it. Newly qualified chartered accountants अगर पीएसयूज के लिए ट्राई कर रहे हैं तो उसमें किसी तरीके का रिजर्वेशन है, जैसे एसटी, एससी, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस या फिर वुमेन्स के लिए किसी तरीके का कोटा?
देखिए वुमेन के लिए स्पेसिफिक रिजर्वेशन नहीं है। अगर हम बात करें कास्ट बेसिस पे तो रिजर्वेशन है। आपका जो टोटल रिजर्वेशन बन के आता है 59.5% आता है, 60% सीट रिजर्व है, जिसमें कि ओबीसी का रिजर्वेशन 27% है, शेड्यूल्ड ट्राइब का 7.5% है और ईडब्ल्यूएस का 10% है और शेड्यूल्ड कास्ट का 15% है। ये रफ आइडिया है। टोटल रिजर्वेशन बन के आता है 60%। तो 60 अगर आप द-, 10 सीटें हैं तो 6 सीट रिजर्व है कैटेगरी वाइज, जिसमें 4 सीट अनरिजर्व कैटेगरी है, उसमें जनरल कैटेगरी के लोग अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो स्पेशल एबल्ड चिल्ड्रन होते हैं, कैंडिडेट्स होते हैं, उनके लिए भी सीट रिजर्व की जाती हैं, बिकॉज उनको कहीं ना कहीं अपने लाइफ में चैलेंजेस बहुत देखने को मिलते हैं, इसलिए उनके लिए सीट रिजर्व की जाती है स्पेशल एबल्ड चिल्ड्रन के लिए।
ओके, तो ये अपॉर्चुनिटीज़ जो हैं, जैसे ये जो एडवर्टीजमेंट्स निकल रही हैं, ये पोस्टिंग्स निकल रही हैं, ये सबके लिए है?
जी जी।
इसमें मतलब अगर आप Chartered Accountant हैं तो आपको एक एडेड एडवांटेज है और बाकी रिजर्वेशंस के रूल सबके लिए कॉमन है।
देखिए एडेड एडवांटेजेस तब बोलेंगे जब हमारे साथ कोई खड़ा हुआ है कंपटीशन में। एडेड एडवांटेज तब बोलेंगे हमारे साथ कोई कंपटीशन में खड़ा हुआ है। कहीं ना कहीं जो पीएसयू में जो असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस की वैकेंसीज निकलती है वो only CAs are eligible to fill that form. तो आपका कंपटीशन CA के साथ ही है, आपका विद इन द जो है विद इन द आपका जो है आपका करिकुलम बेस्ड कंपटीशन है।
Government jobs में सैलरी के अलावा दूसरे बहुत सारे परक्यूजिट्स हैं।
जी।
कुछ ऐसे परक्यूजिट्स के बारे में या कुछ ऐसे बेनिफिट्स के बारे में बताएँ जिन्हें आम लोगों को नहीं पता है या लेस अवेयरनेस है कि ये वो चीज़ है, अगर मैं government job में जाता हूँ तो ये मुझे मिलेगा जो मुझे कॉर्पोरेट में नहीं मिल सकता है, जो मुझे प्रैक्टिस में नहीं मिल सकता है।
देखिए, government sector में जो सबसे बड़ी चीज़ इंटेंजिबल एसेट जो आपकी रिस्पेक्ट है, पब्लिक इमेज है, वो बहुत बड़ी चीज़ है कि भाई हमारे लड़के ने सरकारी नौकरी ले ली है। तो ये जो टैग लेना और टैग प्राप्त करना अपने आप में ही बहुत बड़ा जो है गौरव की बात है। बाकी इसके साथ साथ आपको हाउसिंग फैसिलिटीज़, तमाम तरह के अलाउंसेस, तमाम तरह के जो है आपको जो है टेलीफोन अलाउंसेस मिलते हैं, बहुत सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं। और कहना कि आप government sector में काम करते हो और आप गवर्नमेंट जो ऑफिसर से इंटरेक्ट करने को मिलते हो, तो वो चीज़ अपने आप में एक बहुत अच्छा चीज़ है।
ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स क्या है कि अगर कोई व्यक्ति पीएसयू में जॉब शुरू करता है तो वो किस लेवल तक जा सकता है?
हाँ जी। देखिए, अगर आप अभी जैसे आप किसी government sector में अपॉइंट होते हो, उसके तीन साल बाद आपको ट्रांसफ़र फेस करने को मिलेगा। ट्रांसफ़र आपको एक जगह से दूसरी जगह भी हो सकता है, एक पोस्टिंग से दूसरी पोस्टिंग भी हो सकता है। मेनली ये इसलिए किया जाता है, अगर आप किसी पोस्ट पे अपॉइंट हो और वो सेंसिटिव पोस्ट है तो आपको उस पोस्ट से हटा के नॉन सेंसिटिव पोस्ट पे रखा जाएगा। तीन साल का ये फिक्स्ड है, ट्रांसफ़र होना ही होना है। उसके साथ साथ आपको प्रमोशन भी होता है, मोस्टली प्रमोशन फाइव ईयर बेस्ड होते हैं। किसी ऑर्गेनाइजेशन में फिक्स प्रमोशन होता है, जैसे इंश्योरेंस कंपनीज हो गई, उनमें हर पाँच साल में प्रमोशन होता है। जैसे अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर हो किसी कंपनी में, तो उसके अलावा आपको असिस्टेंट मैनेजर फाइनेंस, फिर डिप्टी मैनेजर, उसमें फिक्स एक हायरार्की होती है। कहीं ना कहीं किसी ऑर्गेनाइजेशन में प्रमोशन स्टैगनेंट होता है, it is because of low level of span of control, तो इस वजह से आपको प्रमोशन कम होते हैं। वो ऑर्गेनाइजेशन टू ऑर्गेनाइजेशन डिफर करेगा आपका।
ओके, ओके।
जी।
जिस तरीके का थ्रोट कट कंपटीशन देख रहे हैं आप, आप कॉर्पोरेट्स की बात करो, जिस तरीके से प्रोडक्टिविटी, क्वालिटी की बातें की जाती है, अगर प्रोडक्टिविटी या क्वालिटी नहीं आती है तो अगेन अब आप you would be lay off, है ना?
जी। हम्म।
वर्क लाइफ बैलेंस की अगर बात करें तो government sector में ज़्यादा वर्क लाइफ बैलेंस है या कॉर्पोरेट्स में?
वर्क लाइफ बैलेंस की बात करें और इससे पहले मैं एक पॉइंट बोलूँगा कि government sector और गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में जितना मुश्किल है उसमें एंट्री करना, उससे कहीं ज़्यादा मुश्किल है उससे निकल पाना। कि नो, एक रूल है गवर्नमेंट में कि आपको no one can replace you, no one can remove you except your appointing authority. तो government sector में आपको जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी होती है वो सीनियर लेवल की होती है, और कोई भी आपको कंपनी से कोई भी नोटिस, आपको कुछ भी करोगे तो आपको सबसे नोटिस इशू होगा, उसका आपको जो शोकॉज नोटिस इशू होगा, उसके बाद आपको जो अपॉर्चुनिटी दी जाएगी आपको सुनने की। तो तमाम तरह की जो है आपको जो है <clears throat> सारी स्टेप्स का फेस करना पड़ेगा। और बात करें वर्क लाइफ बैलेंस की, ऑफिशियल आवर है आपके जैसे नौ बजे से लेकर छः बजे तक, तो नौ से पहले आपको कोई बुलाएगा नहीं और छः बजे के बाद आपको कोई रोकेगा नहीं। अगर कोई आपको रोकता है तो वो पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन के खिलाफ है, रूल्स के खिलाफ है। अगर हाँ कभी कभी जैसे ऑडिट चल रहा है, काम ज़्यादा है, तो ऑब्वियसली वो आपसे भी एक्सपेक्टेड है, बीइंग अ charteredaccountant आपको भी हैबिट है लेट काम करने की, तो ऑडिट चल रहा है तो you can, you can be placed after official hours, but उसके लिए आपको पे किया जाएगा ऑफकोर्स कि आपकी कोई पर्सनल लाइफ में कोई हटा के आपको जो ऑफिस का काम नहीं कराया जाएगा।
तो मतलब सबसे बड़ा एडेड एडवांटेज अगर मैं बोलूँ तो ये है कि work life balance.
Work life balance office में भी ऐसा बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं होना चाहिए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, और किसी भी government sector में आपको प्रेशराइज नहीं करेगा कि आप जो है, अ, ग-, ग-, ऑफिस वर्क से इतना प्रेशराइज होगा कि आप जो कुछ ऐसा गलत स्टेप उठा रहे हो, तो इस टाइप की नौबत कभी भी government sector में नहीं आनी चाहिए।
ओके, कोई ऐसा इंसिडेंट शेयर करेंगे जैसे जिसमें आपने देखा हो कि अनड्यू प्रेशर रहा हो, या मे बी ये कंपैरिजन आप किसी कॉर्पोरेट से कर सकते हैं। जैसे मैंने कॉर्पोरेट्स में देखा है कि छोटी-छोटी मिस्टेक्स पे लोगों को the next you are kick off.
हाँ। Yes.
कुछ ऐसा भी होता है सरकारी नौकरियों में, या जॉब सिक्योर है, एक बार मिल गई सो मिल गई?
देख देखिए, जॉब एक बार सो मिल गई परमानेंट तो कोई नहीं हो सकता। You will be in under probation. Probation में अगर आप कोई भी मिस्टेक करोगे तो of course you will face a severe consequences, but after probation is over and after you are permanently appointed, तो उसके बाद आपको कोई रिमूव नहीं कर सकता। कोई उसमें भी कई तरह के वर्ड यूज़ किए जाते हैं, डिसमिस किया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है, आपको जो है न, कम, अ, अ, आपको एब्सेंस किया जा सकता है। तो कोई भी आपको अननेसेसरी नहीं कर सकता, क्योंकि तमाम तरह की क्लियरेंस चाहिए होती है, ऑडिट की, विजिलेंस की, आईटी की, तमाम तरह की क्लियरेंस चाहिए होती है। हर डिपार्टमेंट में आपको ओके करेगा तभी आपको जो है रिमूव किया जाएगा। जी।
Okay, okay, okay. So even अगर मैं अपनी बात भी करूँ, सो मुझे भी पीएसयूज़ का I was quite inclined for PSUs और government jobs, but the reason I think I couldn't make it was कि मेरे टाइम पे सही मेंटरिंग नहीं थी, मे बी सोर्सेज नहीं थे।
जी। हाँ। हम्म।
अगर मैं आज बात करूं कि कोई एस्पिरेंट है, CA करने वाला है या CA क्वालिफाई कर चुका है और उसे कुछ सोर्स बताना हो, आपको लगता हो कि हाँ ये वो मेंटरिंग प्लेस है या ये यूट्यूब चैनल है या ये वो चीज़ है जहाँ अगर वो कनेक्ट करता है तो उसे उसकी चाहत वाली चीज़ मिल जाएगी।
हम्म। हाँ।
कोई ऐसा प्लेटफॉर्म, कोई ऐसी चीज़ें हैं?
देखिए, मेरा मानना ये है कि समंदर, समंदर की गहराई वही जान सकता है जो नीचे तक गया हो। अब जिसने कभी कोई एग्ज़ाम निकाला नहीं या जिसने कभी कुछ ऐसा कुछ देखा नहीं है, तो वो चीज़ उससे गाइडेंस लेना थोड़ा सा आप बचिए, अवॉइड कीजिए। हमेशा आप उन्हीं लोग से मेंटरशिप लीजिए या उन्हीं से गाइडेंस लीजिए जिन्होंने मतलब गवर्नमेंट एग्जाम दी हो, इंटरव्यू तक पहुँचे हो, एटलीस्ट इंटरव्यू तक पहुँचे हो, जो आपको एटलीस्ट चीज़ें बता सकें। जी।
What is your ambition? I mean आप uh, किस तरीके से CAs को हेल्प करना चाहते हैं and the people watching us आपसे अगर कनेक्ट करना चाहें तो आपके यूट्यूब चैनल के थ्रू या किस तरीके से आपसे कनेक्ट कर सकते हैं?
जी। जी।
And what you can contribute for your success?
मेरा ये मानना है कि अगर आप CA क्वालिफाई कर रहे हो और आप प्राइवेट जॉब भी कर रहे हो या प्रैक्टिस भी कर रहे हो, whatever you are doing in life, you must try at least जब तक आपकी एज है, आप 25, मैं एवरेज मानता हूँ कि 25 साल में आप CA क्वालिफाई कर लिए हो, 30 साल की एज होती है, तो ये 5 साल आपको एक्सप्लोर करना चाहिए, तमाम तरह के पीएसयू के एग्जाम भरने चाहिए, एटलीस्ट फॉर्म तो भरो, फॉर्म भरो, एग्जाम देने जाओ। और किस्मत कभी-कभी आपकी ऐसी काम करती है कि आप बिना पढ़े आप एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हो। ये मेरा भी ये था, मैंने भी पावर ग्रिड का एग्ज़ाम दिया था, वो मेरे लाइफ का पहला एग्ज़ाम था, तो मैंने बिना पढ़े दिया और बिना पढ़े क्वालिफाई करके बिना पढ़े सेलेक्ट भी हो गया। इंटरव्यू की थोड़ी बहुत तैयारी करी, बस सेलेक्ट भी हो गया। तो कभी ना कभी आपकी किस्मत काम आ जाती है और आपको जो है बहुत लाइफ चेंज हो सकती है।
और अगर आप मेरे से कनेक्ट करना चाहें, मेरा चैनल है catalystdecoder, इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका जो है जिक्र कर दिया जाएगा और आप मेरे से कनेक्ट कर सकते हैं।
अ, कुछ ऐसी चीज़ें आप बताएँ जैसे अगर CA एग्ज़ाम पास करने के बाद में, अभी हमसे आपसे पहले बात हो रही तो आप बता रहे थे कि फाइनल एग्ज़ाम जब क्लियर करते हैं, वो उससे जुड़े हुए क्वेश्चंस नहीं आते, रादर जो एग्ज़ाम्स में आते हैं गवर्नमेंट जॉब्स या psu jobs में, वो वो क्वेश्चंस आते हैं जो उन्होंने इंटरमीडिएट आईपीसीसी में पढ़ा होता है।
जी। हाँ, देखिए मैंने हर गवर्नमेंट एग्जाम मैंने हर तरह के दिए हैं, चाहे वो CA से रिलेटेड हो और CA से रिलेटेड ना भी हो, तो हर एग्जाम का मेरे को पता है कौन से एग्जाम किस तरह के सिलेबस क्वेश्चंस आते हैं। सबसे जो फॉरमोस्ट पहला स्टेप नंबर वन कि आपको फॉर्म भरना है, और फॉर्म आप तभी भरोगे जब आपके हाथ में प्रोस्पेक्टस होगा। उसका प्रोस्पेक्टस मतलब है एप्लीकेशन फॉर्म होगा। एप्लीकेशन फॉर्म में कहीं ना कहीं सिलेबस का जिक्र किया जाता है, एग्जाम पैटर्न होता है। एग्जाम पैटर्न को समझिए, सिलेबस समझिए। अगर सिलेबस गिवन है, सिलेबस के बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा, कोई भी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ये रिस्क नहीं लेगी कि वो सिलेबस से बाहर क्वेश्चन पूछे, अनलेस अनटिल बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड ना हो आपके सिलेबस रिलेटेड। उसके अलावा अगर आपका सिलेबस नहीं दिया है और तो फिर आप उसके कुछ चार पांच सब्जेक्ट है उसको अच्छे से तैयार कर लो, और पूरे के पूरे चार पांच सब्जेक्ट नहीं तैयार करने हैं। हर सब्जेक्ट में कुछ बेसिक चैप्टर हैं और बेसिक चीज़ आपको तैयार करनी है। गलतियाँ कहाँ होती है बच्चों की कि CA फाइनल दे देते हैं। अब CA फाइनल में उन्होंने जो है कई सारी चीज़ें पढ़ी है, जीएसटी पढ़ी है, टी, डी टी पढ़ा है, कॉस्टिंग पढ़ी है एडवांस लेवल पे, और वो वही चीज़ जानते हैं और वो भूल जाते हैं आईपीसीसी के लेवल बेसिक कॉस्टिंग कि जो है स्टैंडर्ड कॉस्ट वेरिएंस का फॉर्मूला क्या है, वो भूल गए, और यही चीज़ एग्जाम में आ जाता है। जो एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस आते हैं आपके, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में CA से रिलेटेड, जो आपका फाइनेंस के एग्जाम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, वो आईपीसीसी लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, और मोस्टली वो कॉस्टिंग, एफएम, अकाउंट्स और थोड़ा बहुत आपका टीडीएस, इन सबसे बेसिक क्वेश्चंस होते हैं। और देखिए मैं ये बता सकता हूँ क्या आने के ज़्यादा चांस है, और मैं ये कभी नहीं बोलता ये नहीं आएगा, क्योंकि ये ऐसा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं बोलेगा ये नहीं आएगा। क्या आना ज़्यादा आने के चांसेस है वो आपको हम बता सकते हैं। तो उसका एक प्रॉपर तरीका है, आप ये बेसिक क्वेश्चंस बेसिक चैप्टर कर लीजिए। उसके अलावा आपको थोड़ा और एडिशनल चीज़ें एडिशनल चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत है, उसको आप सही तरीके से पढ़िए।
ओके, कोई अपकमिंग एग्ज़ाम्स जो आपकी नज़रों में हो जिसे अभी आने वाले
देखिए अभी एप्लीकेशन फॉर्म सबसे जो अभी जो ट्रेंडिंग एग्जाम वो पावर ग्रिड का चल रहा है, उसका एप्लीकेशन लिंक बंद हो चुकी है, एग्जाम अगले महीने हो जाएगा, अक्टूबर में हो जाएगा। इसके अलावा जो है न्यू इंडिया इंश्योरेंस का administrative officer finance related link open है। इसके अलावा इरडाई असिस्टेंट मैनेजर के लिंक ओपन है। इसके अलावा जो है सिडबी जो है इसकी भी एप्लीकेशन लिंक ओपन है। ये चार पांच एग्जाम एप्लीकेशन लिंक ओपन है। हम आपका बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी दे देंगे आप, ताकि आप डायरेक्ट लिंक खोल के आप जो है एग्जाम फॉर्म भरिए।
साल के कुछ ऐसे महीने जिनमें चांसेस या फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है इस तरीके के ओपनिंग्स आने की?
जुलाई जुलाई के बाद जुलाई के बाद आपको अपडेट रहना पड़ेगा, क्योंकि जितनी भी वैकेंसीज आती हैं वो जुलाई के बाद आती हैं, चाहे वो सेबी हो चाहे वो नाबार्ड हो। अभी नाबार्ड फाइनेंस का आने वाला आएगा वैकेंसी, तो एप्लीकेशन अगले दो चार महीने तक के अंदर अंदर उसका एप्लीकेशन आ जाएगा। तो रेगुलेटिंग बॉडीज़ के जो मैं बता सकता हूँ वो जुलाई के बाद होते हैं। एग्ज़ाम उसका जो है ऑलमोस्ट सर्दियों में होता है, दिसंबर में हो जाएगा। और जिस दिन जैसे आपने एप्लीकेशन निकाली उसके अगले छः महीने तक आपकी पोस्टिंग भी होने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं।
Okay okay so this is really interesting. आप के सजेशंस भी हमने सुने, आपके एक्सपीरियंसेस भी सुने, और हम कोशिश करेंगे लोगों से कि जिनके भी कोई क्वेश्चंस हो, चाहे वो इस टॉपिक से रिलेटेड हो, फाइनेंस से हो, टैक्स से हो, या कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें आपको लगता है हो कि हम कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, आप हमें कनेक्ट कर सकते हैं।
जी।
हमारे डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, और भी आपके कोई क्वेश्चन हो तो आप do ask us, we would be happy to help you. तो अब जब तक दूसरी वीडियो पे हम आते हैं तब तक के लिए आप अपना बहुत अच्छा ख्याल रखें। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.
हमारे लड़के ने सरकारी नौकरी ले ली है।